Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे DREAM11 SPICE ISLE T10 की मैच की, जो कि मैच होने वाला है ऐसे Cinnamon Pacers versus Ginger Generals के बीच में। तो चलिए दोनों टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में लेके जा सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते एक बार और लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम देख लेते एक बार कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि पूरी टूर्नामेंट कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ जैसे झारखंड वुमन टी ट्वेंटी कवर की जाएंगी, ऐसे शारजा टी ट्वेंटी कवर की जाएंगे। सारे अच्छे मैचेस की वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और यहाँ से टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम आपको वहीं पर मिलने वाली है। तो टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी लिंक अटैच कर दिया है। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे टेलीग्राम में जाइए, सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा, सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना। यहाँ अगर इस मैच की बात करें तो यह मैच रात को बारह बजे national cricket stadium Saint George Grenada West Indies में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो न्यूट्रल और बैलेंस पिच रहने वाली है। प्लस दोनों ही टीम के अंदर कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं जिनके शायद वो पहली बार टी टेन खेलने वाले हैं, तो मैच थोड़ी सी इंटरेस्टिंग बनेगी, इवन थोड़ी सी रिस्की भी टीम बनने वाली है। बाकी एवरेज स्कोर की बात करें तो ऐसे एक सौ दस रन के आसपास स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है। चेजिंग रिकॉर्ड की बात करें तो जो भी टीम टॉस जीतेगी यहाँ से चेजिंग करना पसंद कर सकती है। बाईस मैच इससे पहले खेली गई इस टूर्नामेंट में, जहाँ पर सॉरी टूर्नामेंट में नहीं सॉरी इस ग्राउंड की बात करें तो बाईस मैच खेली गई, जिसमें से तेरह बार चेजिंग करने वाली टीम को महारत हासिल हुई है। तो जो भी टीम टॉस टॉस जीतेगी यहाँ से चेजिंग करना पसंद करेगी। बात करते हैं ऐसे चिन्नामन पेसर्स की, तो यहाँ से अलिक अथानाजे और यहाँ से डेसरॉन मेलोनी दोनों ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। अभी देखो आ, बहुत से ऐसे प्लेयर्स हैं जिनका जिनके स्टेट्स कहीं पर भी अवेलेबल नहीं है, इनके बैटिंग स्टाइल भी कहीं पर अवेलेबल नहीं है। तो जब तक पहली मैच नहीं होती तब तक ये मैच थोड़ी सी रिस्की रहने वाली है, लेकिन मैच जितनी यहाँ से रिस्की होती है इतनी ही यहाँ से आपको ग्रैंड लीग खेलने में और मज़ा आती है, क्योंकि ग्रैंड लीग में ये जो रिस्की टाइप के मैच होती है ना, उसमें आपको ग्रैंड लीग वगैरह खेलने के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। बाकी स्मॉल लीग के लिए ये मैच थोड़ी सी प्रीफर नहीं है, तो मैं आपको स्मॉल लीग खेलने के लिए इस मैच के लिए इसको थोड़ा सा प्रीफर नहीं करूंगा मैं। तो इस इस मैच के अंदर आप ग्रैंड लीग वगैरह ही ट्राई करो तभी बेहतर रहेगा। ये दोनों यहाँ से इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, ऐसे मेलोनी और यहाँ से अथानाजे। लास्ट ये सारे रिकॉर्ड जो है लास्ट उनके सीजन के हुए दो हज़ार इक्कीस में जब खेली गई थी यही टूर्नामेंट तब के हैं। आप देख सकते हो सिक्सटी थ्री की यहाँ से एवरेज है अलिक अथानाजे की, तो इवन कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए एक अच्छी चॉइस बनने वाले अथानाजे, इनको लेके जाएंगे। <clears throat> अभी मेलोनी की बात करो तो इनके रिकॉर्ड्स हमको मिले फर्स्ट क्लास मैचेस के, जहां पर उन्होंने पांच मैच के अंदर एक सौ अठहत्तर रन किए करीबन छियालीस के एवरेज से, सॉरी छब्बीस के एवरेज से। तो मैंने यहाँ से इनको वन ओपनिंग में मेंशन किया हुआ है, क्योंकि वैसे तो है ओपनिंग बल्लेबाज है, लेकिन बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है। <clears throat> Michael नेरिन यहाँ से ओपनिंग कर सकते हैं। अगर मेलोनी थोड़े से नीचे खेले तो यहाँ से नेरिन आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। तो बारह मैच के अंदर करीबन इक्कीस की एवरेज है, यहाँ से नौ विकेट भी निकाले हुए हैं। तो इससे अच्छा आपको कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप की चॉइस शायद ही मिलने वाली है। तो ये दोनों ही प्लेयर्स यहाँ से अथानाजे और यहाँ से नेरिन के ऊपर आप जरूर ट्राई करेगा कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के तौर पर। इवन स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में आपके आपके दोनों के लिए आपको यहाँ से इंपॉर्टेंस रहने वाले। अभी देखो जितने भी इंपॉर्टेंस प्लेयर थे ऊपर तीनों यहीं पर बैट्समैन खत्म हो गए। बाकी अभी देखो ये सारे आएंगे वो थोड़े से ओके ओके टाइप के पिक रहेंगे। ऐसे कार्मिक कार्मिकल की बात करें तो एक मैच खेले टी ट्वेंटी जहाँ पर तेरह रन का स्कोर किया है। अभी तक टी ट्वेंटी के उनके कहीं पर रिकॉर्ड्स नहीं है और first class matches, list A matches के कोई भी रिकॉर्ड्स इनके अवेलेबल नहीं है। तो ये थोड़े से रिस्की टाइप के प्लेयर रहेंगे। तो आपको ग्रैंड लीग वगैरह में इनको ट्राई करना है क्योंकि एक मैच के अंदर तेरह रन किए तो हो सकता है बैटिंग से थोड़े बहुत ऊपर उनको भेजा जा सकता है। शेरोन ने लास्ट सीजन में आठ मैच के अंदर आठ रन किए थे, तो इनको लेने का कोई मतलब नहीं बनता है, काफ़ी रिस्की टाइप के प्लेयर रहने वाले हैं। <clears throat> बाकी बात करें जैसे चार चार्ल्स की तो भी इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। ग्यारह मैच के अंदर आठ विकेट ऑलरेडी निकाले हुए, सोलह ओवर्स की गेंदबाजी की, यानी कि हर एक मैच के अंदर लगभग आपको पूरी ओवर्स करते हुए नजर आ सकते हैं। तो इनको जरूर अपनी टीम के अंदर लेके आप जा सकते हो। जोनाथन टेलर एक ही मैच खेले हुए अंडर नाइनटीन की, और वो भी कहाँ पर दो हज़ार पंद्रह में, दो हज़ार पंद्रह इनके जो रिकॉर्ड्स मिले एक ही मैच के मिले, और वो भी कहाँ पर दो हज़ार पंद्रह की मैचेस के, जहाँ पर वो अंडर नाइनटीन एक मैच खेले थे, जहाँ पर उन्होंने एक मैच खेली थी, रन भी कोई भी नहीं किया था, विकेट भी कोई भी नहीं मिला था, लेकिन एक ओवर्स की गेंदबाजी जरूर की थी और बैटिंग से वो लगभग छठे सातवें नंबर पर ही थे। राइट आर्म फास्ट गेंदबाजी करवाएंगे ऐसे मीडियम फास्ट गेंदबाजी, तो हो सकता है यहाँ पर आपको एक दो ओवर्स करवाते, और इससे यानी कि दो हज़ार पंद्रह के बाद कई भी ये खेले भी हो सकते हैं, कहीं पर अच्छा खासा कई बार परफॉर्मेंस भी किया हो होता हो सकता है। तो ये आपके लिए थोड़े से डिफरेंट डिफरेंट साइज के प्लेयर रहेंगे, क्योंकि I think मुझे लगता है तब तक के पूरी ओवर्स यहाँ से करवा सकते हैं। जावेद हज़ार यहाँ से विकेट कीपिंग सेक्शन में दिखेंगे, बारह मैच के अंदर पंद्रह रन थे लास्ट सीजन में, तो थोड़े से ओके ओके टाइप के पिक रहेंगे, लेकिन हमने हमें उनको लेके जाना है क्योंकि यहाँ से मुझे लगता है तब तक के इस टीम के बॉलर्स से आपको यहाँ से फील्डिंग के अच्छे खासे पॉइंट्स देने वाले हैं यहाँ से हज़ार विकेट कीपिंग सेक्शन से। हिपोलेट की बात करूँ तो ये बंदा भी आपको हर एक मैच के अंदर लगभग पूरी ओवर्स करवाता हुआ नजर आ सकता है। वैसे ज़्यादातर जनता की नज़र भी इनके ऊपर होने वाली नहीं है। ग्रैंड लीग के ग्रैंड लीग के लिए आपके लिए एक अच्छी पिक बन सकता है यहाँ से हिपोलाइट। ग्यारह मैच के अंदर सोलह ओवर्स की गेंदबाजी की है, साथ में चार विकेट भी निकाली हुई है। तो ज़्यादा इतने कुछ खास रिकॉर्ड्स नहीं, लेकिन गेंदबाजी काफ़ी अच्छी करवा लेता है, तो यहाँ से कभी भी आपको अच्छा परफॉर्मेंस दे सकता है। तो हाइपोलाइट ग्रैंड लीग में ट्राई ट्राई करोगे आप, और यहाँ से बड़ी यानी कि जेमी बड़ी तो इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले, छः मैच के अंदर तीन विकेट है और बारह ओवर्स की गेंदबाजी की, यानी कि हर एक मैच के अंदर पूरी ओवर्स करेगा, यहाँ से विकेट लेने की चांसेस ज़्यादा है, यहाँ से एक दो विकेट जरूर चटका सकता है। बाकी यहाँ से तीन प्लेयर के स्टेट्स नहीं मिले, तो यहाँ से तीन में से कोई भी आपको खेलता हुआ नजर आ सकता है। हालांकि कहीं पर भी इनके रिकॉर्ड्स कहीं पर भी अवेलेबल नहीं है, तो इसके लिए थोड़े से क्षमा चाहूँगा, लेकिन वैसे भी हमको जो भी प्लेयर्स लेने वो थोड़े से टॉप ऑर्डर में लेने और जो हमको जो हमको चाहिए थे वो ऑलराउंडर्स ऑलरेडी हमने यहाँ से मेंशन कर दिए हुए हैं। तो इनमें से अगर कोई खेलता है, इनके स्टेट्स मिलते हैं तो आपको मैं टेलीग्राम में जरूर प्रोवाइड करवा दूंगा। बाकी टीम मैं अपनी तरफ से बना के देने वाला हूँ टेलीग्राम में, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आइए चलिए बात करते हैं यहाँ से जनरल जिंजर जनरल्स की, तो यहाँ से रोनाल्ड कांटो और यहाँ से किमानी मिलियस अब यहाँ से ओपनिंग करते हुए दिख सकते हैं। तो दो, दोनों के कुछ इतने कुछ खास रिकॉर्ड नहीं, ओके ओके पिक है, लेकिन यहाँ से काटो थोड़े से इंपॉर्टेंट पिक बन सकते हैं। पच्चीस की एवरेज यहाँ से बारह मैच के अंदर दो सौ तिरपन रन किए हुए थे। मिलोनस ने करीबन सोलह की एवरेज से एक सौ सत्तर रन किए थे। तो देख लेते अगर कोई चीज अच्छी चॉइस ना मिले तो ऐसे मिलोनस को लेके लेके जाएंगे, लेकिन काटो हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। मैकडोनाल्ड वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, वन कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए एक अच्छी चॉइस रहने वाला है। मैकडोनाल्ड बैटिंग से बॉलिंग से दोनों से अच्छा खासा एडवांटेज दे सकता है, इनको जरूर लेके जाएंगे। क्योन को बैटिंग बैटिंग से एक अच्छी खासी एक्सेप्टेशन एक्सेप्टेशन रख सकते हो, तीसरे या चौथे नंबर पर बैटिंग करवा सकता है और यहाँ से इनके विकेट गिरने के चांसेस हैं। यहाँ से एक दो विकेट तो आराम से गिरेंगे, यहाँ से दो तीन विकेट भी गिर सकते हैं। तो यहाँ से बैटिंग करने का चांसेस इनको अच्छा खासा मिलने वाला है। करीबन इक्कीस की एवरेज है यहाँ से जॉर्ज क्योन की, तो आपको हर एक मैच के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस दे सकता है, इनको लेके जाएंगे। बाकी यहाँ से Kimo Peters okay okay pick रहेंगे, आठ मैच के अंदर सिर्फ बारह रन है। यहाँ से एडवर्ड लेरी इंपॉर्टेंट पिक बनेंगे यहाँ से बैटिंग से, तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस देंगे, लेकिन बॉलिंग से हर एक मैच के अंदर पूरी वॉश कराएंगे, विकेट लेने के चांसेस ज़्यादा है। यहाँ से बारह मैच के अंदर दस विकेट निकाले हुए, तो हर एक मैच के अंदर आपको विकेट लेते हुए नजर आ सकते हैं। सैमुअल चार्ल्स चार्ल्स ने आठ मैच के अंदर सिर्फ पाँच रन किए थे, तो यहाँ से इनको लेने का कोई मतलब बनता नहीं है। काफ़ी बैटिंग बैटिंग से भी काफ़ी नीचे आ सकते हैं, इवन परफॉर्मेंस भी इतना कुछ खास नहीं है। मैसन के रिकॉर्ड्स नहीं मिले, बाकी मुझे लगता है तब तक थोड़े से ऊपर आ सकते हैं खेलने के लिए। रेनॉल्ड एक अच्छी पिक बन सकते हैं, बारह मैच के अंदर छः विकेट है, हर एक मैच के अंदर पूरी ओवर्स करवा सकते हैं और यहाँ से निकोलस हर एक पूरी ओवर्स करवा सकते हैं। और बाकी इसके लिए भी मैं क्षमा चाहूँगा क्योंकि ये जो सारे प्लेयर्स हैं ना, ये कहीं पर भी मेंशन नहीं है। I think कि शायद इनके जो ग्रेनाडा के टीम्स हैं ना, ग्रेनाडा की टीम्स के भी सारे रिकॉर्ड्स मैंने चेक कर लिए, लेकिन कहीं पर भी इनका नाम मेंशन नहीं है। I think Grenada और यहाँ से डेनियल्स के ऐसा कुछ नाम है कुछ कंट्री का, I think मुझे अभी याद नहीं आ रहा है, लेकिन मैंने पूरा यहाँ से डिटेल से चेक किया और लेकिन कहीं पर भी इनका नाम कहीं पर भी मेंशन नहीं है, तो इनके स्टेट्स कहीं पर भी मेंशन है, इसके लिए क्षमा चाहूँगा। लेकिन टीम अभी देख लेते हैं हमारी क्या कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से यहाँ से हजार्ड को लेके जाएंगे। बैटिंग सेक्शन की बात करें तो ऐसे अथानाजे, सी आर काटो और यहाँ से डी मेलोनी हमारी टीम में रहने वाले हैं। बाकी जॉर्ज क्योने को जरूर आप ट्राई कर सकते हो अपनी स्मॉल लीग की टीम के अंदर, कभी भी आपको अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। ऐसे मिलियनस भी, सॉरी मिलियनस I think शायद हो, ओके ओके इनके बारे में बताया था। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन की बात करूँ तो भूल जाता हूँ यार। <laughs> बात करें तो यहाँ से एम नेरिन, यहाँ से मैकडोनाल्ड, सी चार्ल्स और यहाँ से सी रेनॉल्ड हमारी टीम में रहने वाले हैं। बाकी हिपोलाइट को आपको जरूर ट्राई करना है डिफरेंशियल चॉइस पर, जैसे ग्रैंड लीग वगैरह में इस प्लेयर को जरूर ट्राई करिएगा। बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो जैसे लेरी, यहाँ से निकोलस और यहाँ से डी थॉमस हमारी टीम में रहने वाले हैं। डी थॉमस को इसलिए लिया है क्योंकि यहाँ से क्रेडिट इश्यू आ रहा है। अगर आप क्रेडिट इश्यू मेंशन कर सकते हो तो यहाँ से इनको लेके कि कौन से भी प्लेयर्स को यहाँ से अवॉइड करके इनको लेके जा सकते हो। यहाँ से अगर कोई ऐसी एप्लीकेशन से खेल रहे हो जहाँ पर आपको वो नहीं आ रहा है, अपना क्रेडिट इशू नहीं आ रहा है तो यहाँ से जे बड़ी को ले सकते हो। टीम अभी कुछ इस तरह से रहेगी, कैप्टन हमारे रहेंगे नेरिन और वाइस कैप्टन यहाँ पे मैकडोनल्ड रहने वाले, लेकिन याद रहिए डेमो टीम है। फाइनल टीम आपको मिलेगी टेलीग्राम में फाइनल लाइनअप के बाद, और टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलेगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी मैंने लिंक अटैच कर दिया, इनके अगर लिंक वर्क ना करे टेलीग्राम में जाकर सर्च करेगा FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारे चैनल में जाएगा, सिंपल उसे ज्वाइन कर लेना। अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हो। बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा। तो पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी नहीं करते रहो। मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो में नई सरप्राइज वीडियो के साथ, तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो। बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।